दोस्तों फाइनली हमारे पास GoPro 11 Black Edition का ये बॉक्स आ चुका है। काफ़ी दिनों से वेट कर रहा था इसके आने का। बाइक तो पहले ले ली थी, तो अभी बाइक व्लॉगिंग शुरू करने वाले हैं हम अपने चैनल karan kamboj vlogs पे। तो ये है GoPro 11 Black का क्रिएटिव एडिशन का ये बॉक्स। और क्रिएटिव एडिशन ही क्यों मैंने लिया ये बंडल, और क्रिएटिव एडिशन में आप जानते हैं बहुत सारी एसेसरी मिलती है हमें कंटेंट क्रिएट करने के लिए। अगर आप व्लॉगिंग करते हैं, मोटर व्लॉगिंग करते हैं, तो बहुत सारी जो एसेसरी है वो हमारी डेली लाइफ में काम आने वाली है। अगर इसके अलावा हम एक्स्ट्रा बाद में अगर लेते हैं तो हो सकता है काफ़ी कॉस्टली पड़े। तो बंडल में पैकेज है, पैकेज काफ़ी सस्ता पड़ रहा था और मुझे तो बहुत ही सस्ता पड़ा है। और कितने में मिला है, कहाँ से ये मेरे पास पहुँचा है, ये बाद में बात करते हैं। तो जल्दी से पहले इस GoPro 11 के क्रिएटिव एडिशन के बॉक्स को करते हैं हम ओपन। यहाँ देख सकते हैं GoPro का जो मार्क लगा हुआ है और यहाँ पकड़ने के लिए काफ़ी अच्छा ये ग्रिप है, यहाँ पे सॉलिड भी है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे इसका जिपर है। तो देख सकते हैं कि ये इसका है first look GoPro 11 Black। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पे है इसकी कुछ बुकलेट्स वगैरह है जो हर प्रोडक्ट के साथ रहती है कि इसे कैसे यूज़ करना है और, और काफ़ी कुछ रहता है इसे। वैसे काम की चीज़ रहती है, अगर आपके पास समय हो तो पढ़ सकते हैं, वरना इसको हम कर देते हैं थोड़ा साइड पे।
कैमरा है, मीडिया मोड है, एलईडी लाइट है, बैटरी है और ये वोल्टा का जो स्टैंड है। तो सबसे पहले हम निकालते हैं इसका जो बैटरी बैकअप बहुत ही बढ़िया देने वाला वोल्टा का ये स्टैंड है। तो बहुत ही लुक में भी प्यारा है।
ये मुझे बहुत ही कंपलसरी मतलब ज़रूरी चाहिए था। एक तो इसमें फंक्शन है कुछ इसे एक्स्ट्रा चलाने के लिए, फ़ोटो मूड चेंज करने के लिए, वीडियो पे लाने के लिए। सबसे जो बड़ा इसका दोस्तों बेनिफिट है वो है बैटरी का, क्योंकि कहीं पे भी हम जाते हैं शूट करने के लिए सबसे बड़ा इशू आता है बैटरी का। और सब जानते हैं कि GoPro की जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा इतनी मतलब एम एच की नहीं है कि आपको पूरा दिन शूट करके दे सके। और ये सुनने में आया है कि चार पाँच घंटे इसकी बैटरी जो है चल जाती है। और सेकंड इसका जो है ये देखिए स्टैंड भी यहाँ पे बन जाता है। तो ऐसे आप इस पे GoPro को लगाकर सिर्फ ये सी पोर्ट से अटैच करना है GoPro को, और आपका GoPro जो चार्ज भी हो जाएगा और इसके साथ आप उसे चला भी सकते हैं चार पाँच घंटे तक। चार पाँच घंटे बहुत इनफ टाइम होता है शूट करने के लिए। और एक यहाँ पे देखिए ये बटन को ऐसे हम पुश करते हैं तो यहाँ पे भी एक अटैच करने के लिए ये निकल आता है। इसकी एसेसरी भी है इसी में, वो भी दिखाता हूँ आपको। तो ये बेसिकली यहाँ पे है कि अगर आपको ऐसे बॉडी के साथ अटैच करना है या कहीं पे भी दीवार पे या पेड़ पे कहीं पे भी ऐसे इसे हैंग करके आपको कोई शूट करना है तो वहाँ पे ये काफ़ी फिर मदद आती है इसकी। और बाकी इसके फंक्शन जो हैं उसकी एक्स्ट्रा आपको वीडियो बहुत सारी मिल जाएंगी यूट्यूब पे।
तो इसे अभी करते हैं यहाँ साइड पे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक बैटरी है जो GoPro की, बैटरी को भी रख देते हैं यहाँ पे।
सेकंड जो मुझे बहुत ज़रूरी था वो थी ये एलईडी लाइट। ये एलईडी लाइट बहुत ही काम की है और काफ़ी लाइट है इसकी, आप देख सकते हैं। इसे जलाते हैं तो
इस कवर के साथ आप लाइट को डिम कर सकते हैं और यहाँ से ऑन ऑफ है, यहाँ से चार्ज करते हैं सी पोर्ट से। और इसके तीन फंक्शन हैं, आप स्लो करना चाहते हैं, हार्ड करना चाहते हैं या फिर फ्लिकर लाइट भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। और इसके बाद यहाँ पे मीडिया मोड है। मीडिया मोड में सब आप जानते ही हैं, सी पोर्ट से यहाँ से कैमरा हमारा GoPro अटैच हो जाता है। यहाँ पे आप माइक लगा सकते हैं, लाइट भी लगा सकते हैं। यहाँ पे भी आप माइक या लाइट साइड पे लगा सकते हैं। और ये इसका इंटरनल माइक्रोफोन है, काफ़ी अच्छा माइक्रोफोन है। और इसका विंडशील्ड भी है, वो भी दिखाता हूँ। यहाँ पे मूड चेंज करते हैं, यहाँ से ऑन ऑफ, तो यहीं से आप ऑपरेट कर सकते हैं अपने GoPro को। और सबके साथ कंपेटेबल है ये, 9, 10, 11 कोई भी GoPro हो। और इसके बाद दोस्तों मेन हमारा जो कैमरा है तो ये रहा मेन हमारा GoPro 11। देख सकते हैं इसका ये मेन स्क्रीन जो है इसकी, और ये इसकी है फ्रंट स्क्रीन, देख सकते हैं GoPro का मार्का है और काफ़ी बड़ा लेंस है इसका। और टोटल 100% वाटर प्रूफ भी Action camera है। और यहाँ पे ये दो पॉइंट है, यहाँ से आप अपने कैमरा को अटैच कर सकते हैं कहीं पे भी, हेलमेट में या कहीं पे भी अटैच करना है तो देख सकते हैं बहुत ही छोटा सा और प्यारा लाइट वेट ये हमारा GoPro 11 Black camera. तो अब हर व्लॉग में आपको यही कैमरा आगे दिखने वाला है। तो ये फर्स्ट फ्लोर हमारे बॉक्स का ओपन सारा हो चुका है। सेकंड फ्लोर पे इसके देखते हैं क्या क्या मिलने वाला है। तो कैमरा को हम रखते हैं यहाँ, और ये देखिए इसे निकाल दीजिए बॉक्स से और इसमें कुछ नहीं। और ये हमारा सेकंड फ्लोर देख सकते हैं, इसमें भी काफ़ी कुछ है, काफ़ी एसेसरी है इसमें। सबसे पहले तो अगर आप देखें यहाँ पे ये विंडशील्ड है जो मीडियम मोड का इंटरनल जो उसका माइक्रोफोन है उस पर लगेगी ये विंडशील्ड, तो इसे हम यहाँ कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे दो स्क्रू है कैमरे को टाइट करने के लिए, कहीं पे भी कैमरा को अटैच करना है तो ये देख सकते हैं ये दो स्क्रू है। उसके बाद यहाँ पे सी पोर्ट वायर वन और यहाँ देख सकते हैं एक और है, तो दो यहाँ पे सी पोर्ट वायर है, एक कैमरे को चार्ज करने के लिए और एक ये वोल्टा का जो हमारा एक्स्ट्रा बैटरी बैकअप स्टैंड है उसे चार्ज करने के लिए दो वायर है, ये इन्हें साइड पे करते हैं। और यहाँ पे हमें मिलता है एक ये गाड़ी पे अगर आपको अटैच करना है, बाइक के हेलमेट पे कहीं पे माउंट करना है तो माउंट करने के लिए ये तीन हमारे पास अलग अलग एसेसरी है। ये देखा जाए तो थोड़ी सी इसकी जो हाइट है यहाँ पे ये ज़्यादा है और इसकी थोड़ी हाइट कम है। जो भी आपको जहाँ पे एडजस्टेबल हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। और ये चिपक भी जाता है यहाँ से स्टिकर, तो जैसे भी आप इस्तेमाल करना चाहें इन्हें कर सकते हैं। तीन ये हमारे पास मिलते हैं इसमें। और दोस्तों एक एक्स्ट्रा यहाँ पे देख सकते हैं ये कवर हैंडल है, तो ये कैमरा का यहाँ पे जो चार्जिंग पॉइंट है सी पोर्ट, उसे सी पोर्ट को ओपन रखने के लिए ये ढक्कन को उतार कर ये आप लगा सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ये ऐसे, और यहाँ पे आप सी पोर्ट अपनी वायर को अटैच कर सकते हैं। लेकिन ये टोटल हंड्रेड परसेंट वाटर प्रूफ फिर नहीं रहता है। अभी ये पूरा वाटर प्रूफ है हंड्रेड परसेंट। और इसे अगर हम देखिए यहाँ से ऐसे निकाल देते हैं, यहाँ पे बैटरी डलेगी और यहाँ पे मेमोरी कार्ड डलेगा। और ये है सी पोर्ट चार्ज करने के लिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये। तो आपको चार्ज करने के लिए यहाँ कुछ और अटैच करना है तो ऐसे आपको वायर लगानी पड़ेगी। और अगर आप इस हैंडल को यहाँ से देखिए हल्का सा पुश करना है, रिमूव करना है और आप इसे लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए बहुत ही आसानी के साथ ये लग गया है। अभी अब आपको ओपन करके नहीं रखना है, इसे बंद कीजिए, बैटरी डालिए, उसके बाद यहाँ से आप ये देखिए ऐसे आप सी पोर्ट को अटैच कर सकते हैं। लेकिन अभी ये हंड्रेड परसेंट वाटर प्रूफ नहीं है, यहाँ से वाटर अंदर, पानी अंदर जा सकता है। तो ये एक एक्स्ट्रा एसेसरी है इसके साथ। और सेकंड दोस्तों एक और ये छोटा सा एसेसरी है कोई, जैसे ये लाइट लगाने के लिए यहाँ पे हम ऐसे इसमें अटैच कर सकते हैं। सेम ऐसा ही जो मीडियम मोड के ऊपर है, यहाँ देखा होगा आपने ये, और एक है इस साइड पे, ऐसे ही ये बना हुआ है। तो इसे आप कहीं पे भी यहाँ स्क्रू की मदद से कहीं पे भी अटैच करके उसके बाद यहाँ पे आप चाहें तो माइक भी लगा सकते हैं, ऐसे लाइट भी लगा सकते हैं, और कुछ छोटे कैमरे आते हैं उसे भी यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये मेरे पास DJI का माइक है, तो अगर मैं माइक को अटैच करना चाहूँ तो यहाँ पे मैं इस माइक को भी अटैच कर सकता हूँ।
तो ऐसे अटैच करके आप इसे कहीं पे भी स्क्रू की मदद से आप फिक्स कर सकते हैं। तो ये एक एक्स्ट्रा एसेसरी है हमारे पास। तो बस ये इतना ही सब कुछ है। Creative edition GoPro 11 Black के साथ जो आपको मिलता है दोस्तों। इसके अलावा अगर हम देखते हैं तो और इसके अंदर कुछ भी नहीं है, बाकी ये काली बैग है। तो इसके साथ ये देखिए यहाँ पे आप अपना सेल्फी स्टिक भी अटैच कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे वन फोर का जो स्क्रू दिया हुआ है और ये चार्जिंग केस और दो एक्स्ट्रा जो बैटरी है वो मैंने अलग से मंगवाई है, ये फिफ्टी नाइन डॉलर की है ये। तो ये बस सेम ये सारी एसेसरी है।
ये मुझे बहुत ही सस्ता पड़ा है दोस्तों। मतलब नॉर्मल जो मैं अगर GoPro 11 Black सिर्फ कैमरा लेता तो वो अगर जितने का पड़ रहा था उससे भी सस्ता मुझे ये क्रिएटिव एडिशन का पूरा बंडल जो मिला है।